हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Kotak Secuirities में डीमेट अकाउंट ओपन कैसे करें। दोस्तों, Kotak Secuirities में डीमेट अकाउंट ओपन करते समय प्रॉब्लम आती है और कुछ प्रॉब्लम इसमें इतनी बड़ी आ जाती है कि हमारा काफ़ी सारा टाइम लग जाता है, फिर भी उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं हो पाता है। तो इसमें जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ना, तो वो ये है कि जब इसमें हम अपना डीमेट अकाउंट ओपन करने के लिए जाते हैं तो अगर हमारा प्रोसेस बीच में कहीं रुक जाता है, फिर हम उसको अगर रिज्यूम एप्लीकेशन करते हैं तो वहाँ पर ये रिज्यूम एप्लीकेशन नहीं होता है। ये इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो मुझे भी आई थी डीमेट अकाउंट ओपन करते समय। तो दोस्तों, अगर आपको भी प्रॉब्लम आ रही है तो इसमें उसका 100% सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। इसमें आपको प्रॉब्लम दोस्तों तब आती है, जैसे कि मैंने अपना डीमेट अकाउंट ओपन किया था तो मेरे पास क्या है, जो डॉक्यूमेंट वगैरह थे, मैं जिस व्यक्ति का डीमेट अकाउंट डेमो के लिए भी खोल रहा हूँ तो उसके पहले से मैंने फ़ोटो वगैरह खींच के नहीं रखे थे मोबाइल में, तो मुझे काफ़ी सारा टाइम लगा उसके डॉक्यूमेंट ढूंढने में और फ़ोटो वगैरह खींचने में, तो सेशन एक्सपायर हो गया। अगर आप अपने डीमेट अकाउंट ओपन करने के लिए पहले से ही फ़ोटो वगैरह खींच के रख लेते हैं जो इसमें डॉक्यूमेंट लग रहे हैं और उनको आप तुरंत तुरंत अपलोड करते जाते हैं, तो शायद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए और आपका डीमेट अकाउंट इसमें सिंपल तरीके से ही ओपन हो जाए। अकाउंट ओपन करने का तरीका तो सिंपल है, लेकिन बात यह कि जब हम लेट होते हैं ना तो सेशन एक्सपायर हो जाता है, फिर रिज्यूम एप्लीकेशन में प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों, अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि डीमेट अकाउंट में कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, तो वो चीज़ें आपके पास पहले से होनी चाहिए। अगर आप बीच में टाइम ख़राब करते हैं तो सेशन एक्सपायर हो जाएगा, फिर रिज्यूम एप्लीकेशन करने में आपको भी प्रॉब्लम आएगी। तो सबसे पहले दोस्तों एक मोबाइल नंबर होना चाहिए, उसमें बैलेंस भी होना चाहिए, क्योंकि तभी उस पर OTP वगैरह आएंगे। तो इस चीज़ को आप रेडी करके रखें। उसके बाद आप पहले से डिसाइड कर लें कि आपको जीमेल ID कौन सा लगाना है, तो जीमेल ID इसमें लगता है। तीसरी चीज़ आपका पैन कार्ड हुआ, आपका आधार कार्ड हुआ, आपका बैंक अकाउंट हुआ। और अगर आप फ्यूचर एंड ऑप्शन सेगमेंट साथ में ही ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपका बैंक स्टेटमेंट भी चाहिए। बैंक स्टेटमेंट के बाद दोस्तों सेल्फी चाहिए होती है, और जो आपके पैन कार्ड पर सिग्नेचर है वही आपके सिग्नेचर अपलोड होते हैं। तो पैन कार्ड की तरह आप अपने सिग्नेचर पहले से वाइट पेज पर करके रखें, लाइन वाला पेज नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों होता क्या है कि हम अकाउंट ओपन करने के लिए जाते हैं और फिर हमें पेज नहीं मिलता जिस पर हम सिग्नेचर कर सकें, या फिर पेंसिल नहीं मिलता, या फिर पास में पेज और पेंसिल कुछ है ही नहीं। और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है कि आपका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, क्योंकि आधार कार्ड के कुछ OTP वगैरह जाएंगे, जब आप ई साइन करेंगे तो वो OTP आपको लेने पड़ेंगे और वो मोबाइल आपके पास होना चाहिए, या फिर जो आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है उसमें रिचार्ज भी होना चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये सारे पॉइंट आप ध्यान रखेंगे। फिर इसके बाद अब हम चलते हैं अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस जानते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक दिया है, जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से इंटरफेस आएगा। सबसे पहले आपको अपनी एज सिलेक्ट करनी है कि आप 30 साल से कम है या फिर ज़्यादा है, तो मैंने यहाँ पर 30 साल से कम सिलेक्ट किया हुआ है। इसके बाद आपको ब्रोकरेज प्लान भी दिखाए जाएंगे। फिर दोस्तों आपको मोबाइल नंबर डालना है और आप सबमिट कर देंगे। तो यहाँ पर आपकी एक लीड क्रिएट हो जाएगी। लीड क्रिएट होने के बाद दोस्तों आपको गूगल पर सर्च करना है कोटक डीमेट अकाउंट। तो दोस्तों इस तरीके से ये वेबसाइट आएगी, आपको यहाँ पर क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ से प्रोसेस आगे करना है। तो सबसे पहले आपको अब मोबाइल नंबर डालना है जिससे भी आपने लीड क्रिएट करी थी। अब इसके बाद ये प्लान आ रहा है, तो दोस्तों प्लान आप सिलेक्ट कर लेंगे 30 साल से कम वाला ट्रेड फ्री यूथ प्लान। फिर इसको आप आगे प्रोसीड करेंगे तो जो आपने मोबाइल नंबर डाला है उस पर OTP गया है, वो OTP आप यहाँ पर डाल देंगे और इसके बाद आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे। तो जब आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे तो ये थोड़ी सी लोडिंग लेगा और लोडिंग लेने के बाद आपका इन्वेस्टमेंट एक्सपीरियंस पूछेगा, तो आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर बिगिनर सेलेक्ट किया है। अब इसके बाद दोस्तों आपको पैन कार्ड नंबर डालना है और डेट ऑफ बर्थ डालनी है। डेट ऑफ बर्थ अगर आप ऐसे कीवर्ड के थ्रू टाइप करके डालेंगे तो उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। इसमें कैलेंडर आ रहा है, तो दोस्तों आपको कैलेंडर से डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है और आपको कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों काफ़ी सारी जानकारी यहाँ पर ऑटोमेटिक आ चुकी है, तो इसका मतलब दोस्तों ये है कि ये इसने जानकारी जो ली है तो वो KRA के थ्रू यहाँ पर आई है। KRA का मतलब ये है कि अगर आपने पहले कोई डीमेट अकाउंट ओपन किया था तो आपकी जानकारी पहले से सेव है। अब आप कोई भी डीमेट अकाउंट ओपन करेंगे तो ये जानकारी आपकी ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाया करेगी। अगर दोस्तों मान लीजिए कि आपकी कंडीशन में ये जानकारी इस तरीके से ऑटोमेटिक नहीं आती है तो कुछ इस तरीके से पेज आएगा। तो यहाँ पर जो आपकी इन्फॉर्मेशन है तो वो आधार कार्ड से अब ऑनलाइन ली जाएगी। तो इसके लिए आपको कंटिन्यू करना है और आधार कार्ड का नंबर डालना है, कैप्चा कोड डालना है और इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर OTP आएगा, वो OTP डालने के बाद ये परमिशन आपको अलाउ करनी है। इसके बाद दोस्तों क्या होगा कि ये जानकारी आपकी यहाँ से ले लेगा। अगर दोस्तों ये जानकारी आ चुकी है तो अब आपको यहाँ से कंटिन्यू करना है और अब ये नॉमिनी बनाने के लिए पूछ रहा है। तो दोस्तों अगर आप इसमें नॉमिनी बनाना चाहते हैं तो ऐड नॉमिनी पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज आप नीचे वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप कंटिन्यू बटन को क्लिक करेंगे। तो दोस्तों फिर इसके बाद लोडिंग लेने के बाद आपका ईमेल आईडी इसमें पूछा जाएगा, तो आप इसमें मैनुअली डाल भी सकते हैं, अदरवाइज इसी मोबाइल में आपका ईमेल आईडी ओपन है तो आप गूगल के थ्रू भी ले सकते हैं। मेरी कंडीशन में मैं इसमें मैनुअली इसमें अपना ईमेल आईडी डालूंगा। तो दोस्तों अब ये ईमेल आईडी मैंने डाल दिया है और मैं कंटिन्यू बटन पर क्लिक भी कर दिया है। अब ईमेल आईडी पर OTP भेजा गया है, तो वो OTP मैंने यहाँ पर देख के डाल दिया और अब मैं फिर से कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर दूंगा। तो दोस्तों इतना सिंपल है। अब यहाँ पर आपका ऑक्यूपेशन पूछा जा रहा है, मतलब कि आपका व्यवसाय क्या है। तो आपकी कंडीशन में यहाँ पर क्या है आप उसको सिलेक्ट करेंगे। मैंने बिजनेस सिलेक्ट किया था और इसके बाद अब इनकम पूछ रहा है, तो दोस्तों आप इनकम सिलेक्ट कर लेंगे, अंदाज़े से कर लेंगे, ज़रूरी नहीं है कि आप सही सिलेक्ट करो। और इसके बाद अब आपको अपना बैंक अकाउंट सिलेक्ट करना है। तो मैंने केनरा बैंक सिलेक्ट कर लिया और इसके बाद मैं नीचे कंटिन्यू बटन पर क्लिक करूँगा। फिर इसके बाद आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है, कंफर्म कर देना है अकाउंट नंबर, मतलब कि दो बार डालना है और नीचे आपको कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना है। तो आपका बैंक वेरीफाई हो जाएगा और आपको बैंक अकाउंट में 1 रुपये भी भेज दिया गया होगा। अब इसके बाद दोस्तों ये डॉक्यूमेंट है, सेल्फी अपलोड करनी है आपको। दोस्तों अपलोड करने के लिए कुछ इस तरीके से परमिशन ये आपको देनी पड़ेगी, तभी आपका कैमरा चालू होगा फ्रंट वाला, और फिर आप फ्रंट कैमरे से या फिर बैक कैमरे से भी इसमें फ़ोटो और सेल्फी अपलोड कर सकते हैं। अभी देखिए दोस्तों मैंने ये सेल्फी अपलोड कर दी। अब इसके बाद सिग्नेचर अपलोड करने हैं, तो मैंने बैक कैमरे से सिग्नेचर भी अपलोड कर दिए और पैन कार्ड का फ़ोटो भी अपलोड कर दिया। अब दोस्तों इसमें एक ऑप्शन और शो हो रहा है, I want to activate derivatives, मतलब कि अगर आप फ्यूचर एंड ऑप्शन भी एक्टिवेट करना चाहते हैं तो आप इस बॉक्स पर राइट लगा देंगे, अदरवाइज दोस्तों आप इसको छोड़ देंगे, बाद में भी आप इसको कर सकते हैं। अगर अभी आप इस पर राइट लगाते हैं तो आपके पास सैलरी स्लिप या फिर बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए, तो उसका भी फ़ोटो आगे आपसे अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। तो दोस्तों अभी मैंने इसको छोड़ दिया है और मैंने इसको प्रोसीड किया, तो दोस्तों इस तरीके से मुझे एक एरर आ गया है। और दोस्तों आपको ही बीच में कोई एरर आ जाता है तो आप क्या करेंगे, सिंपल सा दोस्तों ये प्रोसेस करेंगे जो अभी आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, मतलब कि आप दोबारा से ओपन करने का प्रयास करेंगे। तो देखो अब यहाँ पर मैं शुरू से प्रयास कर रहा हूँ तो ये इस तरीके से आ गया। इसने मुझे बताया कि अभी आपको ये स्टेप कंप्लीट करने हैं, तो कंप्लीट करने हैं। तो देखो मैंने इसमें अपना पैन कार्ड नंबर डाला, डेट ऑफ बर्थ डाला, तो इसने मुझे ये एरर दे दिया कि ऑलरेडी पैन कार्ड नंबर मतलब कि रिकॉर्ड में ये चीज़ें पहले से है। अब बताओ दोस्तों ऐसी कंडीशन में क्या करेंगे। ऐसी कंडीशन में मोबाइल के थ्रू आप इस प्रोसेस को कर ही नहीं सकते। तो दोस्तों मैंने मोबाइल पर काफ़ी दिमाग लगाया लेकिन नहीं हो रहा था। तो अभी मैं आ चुका हूँ अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो दोस्तों ये चीज़ें मैंने कंप्यूटर से फिर करी थी और मेरा अकाउंट ओपन हुआ आगे। तो कंप्यूटर स्क्रीन पर भी ये स्टेप यहाँ पर हम इसको कंप्लीट करने के लिए जाते हैं। तो ये दोस्तों हमें यहाँ पर कुछ इसमें एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं जो कि हमें मोबाइल पर शो नहीं होते हैं। अगर हमें यहाँ पर पैन कार्ड नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालें तो ये हमें फिर से बता देगा कि ऑलरेडी एग्जिट। तो दोस्तों अभी देखिए बैंक स्टेटमेंट पर राइट लगाए, मतलब कि ये चीज़ें हमारी यहाँ पर सक्सेसफुली ऐड हो गई हैं। लेकिन पर्सनल डिटेल दोस्तों ये यहाँ पर इसमें कुछ गड़बड़ हुई थी उस टाइम पर, क्योंकि मैं उस टाइम पर डॉक्यूमेंट लेके नहीं बैठा था, तो मैंने काफ़ी सारी चीज़ें देर में अपलोड कर पाई थी, तो इसीलिए मेरा फॉर्म वहाँ पर रिजेक्ट हो गया। ठीक है, अब दोस्तों देखिए यहाँ पर हमने रिज्यूम एप्लीकेशन पर क्लिक किया है तो इसमें काफ़ी सारी चीज़ें पेंडिंग थी जो कि रेड कलर में आ रही थी, तो उनको मैं कंप्लीट कर सकता हूँ कंप्यूटर के थ्रू। और दोस्तों मान लीजिए कि आप सारे डॉक्यूमेंट रख के बैठते हैं और आपको कोई भी रिजेक्शन नहीं आता, आपका सीधा आगे स्टेप चलते जाते हैं, तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद ये आपको पेमेंट करना है। ठीक है, तो दोस्तों पेमेंट करने के बाद जब आपका पेमेंट इसमें सक्सेसफुली हो जाएगा आप इसमें कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू बटन पर क्लिक करने के लिए अब आपको डिजिटली ई साइन करना है। तो दोस्तों आप यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे और इसके बाद अब ई साइन वाला पेज ओपन होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बॉक्स पर राइट लगा देना है और यहाँ पर आपको आधार कार्ड का नंबर डाल देना है। आधार कार्ड का नंबर डालने के बाद जो आपका आधार कार्ड मोबाइल नंबर से लिंक है उस पर OTP जाएगा, तो वो OTP देखकर आपको यहाँ पर डाल देना है और OTP को वेरीफाई कर देना है। तो अभी हमारे पास यहाँ पर OTP आ चुका है और मैं यहाँ पर OTP को डाल के वेरीफाई OTP पर क्लिक कर देता हूँ। अब इसके बाद दोस्तों देखिए हमारे पास एक और ई साइन का फॉर्म ओपन होगा KRA। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा। इसमें दोस्तों दो बार ई साइन करना पड़ता है, बाकी के डीमेट अकाउंट में एक ही बार करना पड़ता है, लेकिन इसमें दो बार करना पड़ रहा है। ठीक है, एक बार हमें KRA के लिए करना पड़ रहा है। तो दोस्तों ये हम यहाँ पर फिर से वही प्रोसेस है, OTP वगैरह आएंगे, OTP को डाल देंगे, OTP को सबमिट कर देंगे और ये हमारा फाइनल यहाँ पर प्रोसेस हो चुका है अकाउंट ओपनिंग का। अब हमें दोस्तों वेट करना है। देखिए यहाँ पर ये स्टेटस बता रहा है कि आपका एप्लीकेशन सबमिट हो चुका है, कंपनी के द्वारा वेरीफाई किया जाएगा। फिर आपको मेल के थ्रू आपको लॉगिन डिटेल भेज दी जाएगी, आप लॉगिन करके ट्रेडिंग या फिर इन्वेस्टिंग स्टार्ट कर सकती हैं। तो दोस्तों ये है सिंपल सा तरीका Kotak Secuirities में डीमेट अकाउंट ओपन करने के लिए। Kotak Secuirities में लोग इसीलिए डीमेट अकाउंट ओपन कर रहे हैं क्योंकि इसमें ब्रोकरेज चार्जेस बहुत सस्ते हैं। और दोस्तों Kotak Secuirities का मैं रिव्यू कर चुका हूं, तो आप हमारी इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में मैंने ब्रोकरेज के बारे में कंप्लीट बात करी है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।